तो भाई आज हम बात करने वाले हैं विजय थलापति की सेवन अपकमिंग मूवी के बारे में। दोस्तों मेरा नाम है आरिफ खान, आप देख रहे हो pan India movie YouTube channel. तो भाई वीडियो शुरू करते हैं। देखो भाई, थलापति विजय फिल्म इंडस्ट्रीज के सबसे महंगे और सबसे बड़े एक्टरों में से एक हैं, जिनकी फिल्म आसानी से 250 से 300 करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर लेती है, वो भी बिना प्रमोशन के। तो भाई आप समझ ही गए होंगे कि विजय थलापति फिल्म इंडस्ट्रीज के कितने बड़े एक्टर हैं। तो ऐसे में आज हम बात करेंगे thalapathy vijay सर की आने वाली काफ़ी बड़ी-बड़ी फिल्मों के बारे में, जो आने वाले टाइम में बड़ी-बड़ी फिल्मों का रिकॉर्ड तोड़ने का दम रखती है कलेक्शन के मामले में। जी हाँ दोस्तों, विजय सर की कौन-कौन सी फिल्म होने वाली है ये सब जानने के लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। तो चलो इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक करके वीडियो शुरू करते हैं। तो भाई विजय थलापति सर की फर्स्ट फिल्म होने वाली है the greatest of all time, और the greatest of all time एक साईफाई फिल्म होने वाली है जिसके अंदर हमें विजय सर एक टाइम ट्रेवल करते हुए नजर आएंगे, वो भी डबल रोल में। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं वेंकट प्रभु, वो भी काफ़ी बड़े लेवल में। और इस फिल्म के अंदर विजय सर के साथ हमें प्रभु देवा भी नजर आएंगे, वो भी सपोर्टिंग एक्टर के रोल में। इसके अलावा इस फिल्म को 400 करोड़ के बिग बजट में बनाया जा रहा है और इसको पैन इंडिया रिलीज करेंगे, वो भी इंग्लिश, हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ लैंग्वेज के साथ। क्योंकि भाई इस मूवी को लियो से काफ़ी बड़े लेवल पर रिलीज करने वाले हैं, वो भी पैन इंडिया। और ये मूवी हमें 2024 के दशहरा के मौके पे देखने मिल जाएगी। उसके बाद विजय सर की सेकंड फिल्म होने वाली है शाहरुख खान और विजय सर के बीच में एक अनटाइटल्ड फिल्म, और ये फिल्म शाहरुख खान और विजय सर की एक एक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है, जिसके अंदर शाहरुख खान और विजय एक री रोल में नजर आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म का अनाउंसमेंट डायरेक्टर एटली कुमार ने अपने इंटरव्यू में पहले कर दिया था कि उनकी नेक्स्ट फिल्म शाहरुख खान और विजय के बीच में होने वाली है, जिसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट हमें 2024 के जून या जुलाई के महीने में देखने मिल सकता है, वो भी शाहरुख खान और विजय के बीच। क्योंकि डायरेक्टर एटली कुमार सर फिलहाल इस फिल्म की स्टोरी लिखने में बिजी हैं, जिसके कारण इस फिल्म का अनाउंसमेंट डायरेक्टर एटली कुमार जून या जुलाई के महीने में करने वाले हैं। इसके अलावा ये दोनों जोड़ी देखने के लिए भाई फैन भी काफ़ी बेसब्री से वेट कर रही है काफ़ी दिन से। यदि आप लोग भी ये दोनों जोड़ी देखने के लिए एक्साइटेड है तो भाई प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। इसके अलावा इस फिल्म को रिलीज़ किया जाएगा 2026 के अंदर, वो भी पैन इंडिया लेवल पर। उसके बाद नंबर 3 पे विजय थलापति सर की मूवी होने वाली है, उसका नाम है गरुड़ा। और गरुड़ा विजय सर की आने वाली एक पॉलिटिकल ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिसके अंदर हमें विजय सर एक किसान का रोल प्ले करते हुए नजर आएंगे। जी हाँ दोस्तों, और इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं वैत्री मन्नानी सर, जिन्होंने धनुष सर के साथ पहले भी असुरन जैसी बेहतरीन फिल्म बना चुके हैं।
और आप लोग जानते हैं कि वेट्री मन्नी जिस फिल्म को डायरेक्ट करते हैं उस फिल्म को अवार्ड मिलना तो पक्का है, क्योंकि वेट्री मन्नान की फिल्म में हमें सोशल मुद्दा ज़्यादा दिखाया जाता है जो लोगों को जागरूक करता है। जी हाँ दोस्तों, वेट्री मन्नान की लास्ट फिल्म आई थी असुरन, जिसमें धनुष सर को नेशनल अवार्ड भी मिला था। भाई आप समझ ही गए होंगे कि भाई वेट्री मन्नान का डायरेक्शन और कंटेंट कितना दमदार होता है। भाई वेट्री मन्नान सर की जो फिल्म आ रही है गरुदा, वो एक रियल स्टोरी पे बेस है। तो भाई इस मूवी में दिखाया जाएगा कि किसान लोग फांसी क्यों लगाते हैं, क्या क्या परिस्थिति आती है, सब कुछ दिखाया जाएगा इस फिल्म के अंदर, जिसके अंदर thalapathy vijay सर खुद लड़ते हुए नजर आएंगे, वो भी किसान बनकर, और जो जो किसानों की प्रॉब्लम है वो सॉल्व करेंगे। इसके अलावा इस फिल्म की स्टोरी ली गई है वो एक बुक से ली गई है। और जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म का अनाउंसमेंट विजय सर बहुत ही जल्दी करने वाले हैं, वो भी वेट्री मन्नान के साथ। थ्री और भाई ये फिल्म हमारे लिए 2025 या 2026 के अंदर आ सकती है। उसके बाद विजय सर की नंबर 4 पे जो मूवी होने वाली है वो एस शंकर के साथ एक अनटाइटल फिल्म होने वाली है। और ये फिल्म विजय सर की एक पॉलिटिकल ड्रामा फिल्म होने वाली है और इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे एस शंकर, वो भी काफ़ी बड़े लेवल पे। और आपको बता दूं ये फिल्म पॉलिटिकल ड्रामा फिल्म क्यों होने वाली है, क्योंकि विजय थलापति सर जाने वाले हैं पॉलिटिक्स में, जिसके कारण विजय सर अपना पॉलिटिकल जलवा इस फिल्म में दिखाना चाहते हैं कि लोगों को लगे विजय सर भी किसी से कम नहीं है। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म की शूटिंग एस शंकर अगले साल शुरू करने वाले हैं, क्योंकि एस शंकर फिलहाल अपने दो प्रोजेक्ट में बिजी हैं, जिसके कारण एस शंकर सर इस मूवी की शूटिंग अगले साल शुरू करने वाले हैं और ये मूवी हमें 2025 के अंदर लास्ट में देखने मिलेगी। उसके बाद विजय सर की नंबर 5 पे जो मूवी होने वाली है वो है leo 2। और leo 2 विजय सर की आने वाली एक सीक्वल फिल्म होने वाली है, जिसके अंदर इस बार विजय सर हमें लियो के किरदार में नहीं बल्कि पार्थिबन के किरदार में तबाही मचाते हुए नजर आएंगे, जिसे डायरेक्टर लोकेश कंगराज डायरेक्ट करने वाले हैं, वो भी लियो से काफ़ी बड़े लेवल पर। मैं बता दूं आप लोगों को, डायरेक्टर लोकेश कंगराज ने अपने इंटरव्यू में पहले भी बता दिया था कि leo 2 हमें 2026 के अंदर देखने मिलेगी। इस फिल्म के अंदर हमें लियो यानी कि पार्थिबन की स्टोरी दिखाई जाएगी, या फिर इस मूवी में ये दिखाया जाएगा कि जो लियो की बहन थी वो सगी बहन है कि नहीं, ऐसा कुछ हमें leo 2 में दिखाया जाएगा। और आप तो जानते हो जो लियो ने पास्ट की स्टोरी बताई थी वो सारी झूठ थी, जिसके कारण डायरेक्टर लोकेश सर लियो का सीक्वल पार्ट भी बनाने वाले थे। इसके अलावा हमें leo 2 में दिल्ली, रोलेक्स, विक्रम का इन सब का कैमियो रोल भी देखने मिलेगा।
क्योंकि भाई ये फिल्म एलसीयू यूनिवर्स की फिल्म होने वाली है। और आप जानते होंगे लियो फिल्म में हमें लियो के बारे में ज़्यादा कुछ भी नहीं बताया गया है, बस इतना बताया गया है पार्थिबन लियो है कि नहीं, ये सब कुछ दिखाया गया है फिल्म के अंदर। जी हाँ दोस्तों, हम लोग लियो का सेकेंड पार्ट 2026 के अंदर देख पाएंगे, वो भी पैन इंडिया लेवल पर। बात उसके बाद विजय सर की सिक्स फिल्म होने वाली है vikram 2। vikram 2 2022 में आई हुई विक्रम की सीक्वल पार्ट होने वाली है, जिसे डायरेक्टर लोकेश कनगराज बहुत ही बड़े लेवल पर डायरेक्ट करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोग को बता दूं vikram 2 एलसीयू यूनिवर्स का लास्ट पार्ट यानी कि फाइनल पार्ट होने वाला है, जिसके अंदर लोकेश कनगराज यूनिवर्स के छोटे से बड़े हर एक कैरेक्टर को दिखाया जाएगा vikram 2 में। इसके अलावा vikram 2 में दिल्ली, रोलेक्स, विक्रम, लियो जो कि मेन किरदार में देखने मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं ये फिल्म लोकेश यूनिवर्स के सबसे बड़ी फिल्म होने वाली है, क्योंकि ये फिल्म एलसीयू यूनिवर्स का लास्ट और फाइनल पार्ट होने वाला है। और इसके अलावा एलसीयू यूनिवर्स का सबसे बड़ा मेन विलेन रोलेक्स नहीं बल्कि लियो होने वाला है, जिसे मारने के लिए दिल्ली, विक्रम और बहुत लोगों को एक साथ होना पड़ेगा, जिसे लोकेश सर काफ़ी बड़े लेवल में बनाने वाले हैं, वो भी pan India, Tamil, Hindi, English, Telugu सभी लैंग्वेज में ये मूवी को रिलीज़ करेंगे vikram 2 को। जी हाँ दोस्तों, ये फिल्म हमें 2027 से लेके 28 के अंदर देखने मिलेगी, वो भी pan India world wide level पर। उसके बाद विजय सर की नंबर 7 फिल्म होने वाली है मनकथा 2। मनकथा 2 विजय सर की आने वाली एक एक्शन ड्रामा फिल्म होने वाली है। जी हाँ, जिसे डायरेक्ट करने वाले हैं वेंकट प्रभु, जो फिलहाल इस समय विजय सर के साथ थलापति 68 की शूटिंग कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोग को बता दूं ये फिल्म अजीत सर की जो मनकथा आई थी ना, उस मूवी का सीक्वल पार्ट होने वाला है, जिसके अंदर thalapathy vijay और अजीत कुमार री रोल में नजर आएंगे। इसके अलावा इस फिल्म का अनाउंसमेंट डायरेक्टर वेंकट प्रभु के दौरान किया गया है कुछ महीना पहले, जिसे हम लोग 2026 तक देख पाएंगे। तो दोस्तों ये था विजय सर की आने वाली काफ़ी बड़ी बड़ी पैन इंडिया फिल्म की लिस्ट। तो भाई आप लोग विजय सर की कौन सी फिल्म देखने के लिए ज़्यादा एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट करके बताएं। आपको अगर ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और मेरी एक वीडियो और है 8 अपकमिंग सीक्वल मूवी के बारे में, अगर आपको वो वीडियो देखना है तो मैंने इन स्क्रीन में नीचे लगा दिया है, आप टैप करके देख सकते हो। तो भाई वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ आपको ऐसे ही अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।